Hello guys, welcome back to this channel. Guys, if you are new here, consider subscribing and press the bell icon to get notified every time. So in this video, we are going to talk about Reliance Communication Limited. इससे जुड़ी हुई एक अपडेट बहुत ज़रूरी है आपको पता होना, क्योंकि दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से ये एक नई एक Breaking News है। आज वेडनेसडे के दिन सिक्स्थ ऑफ जनवरी 2021 को रिलीज़ हुई है। ये खबर जो है पुरानी, जो आपको दो दिन तीन दिन पहले जो एक न्यूज़ बताई थी, थोड़ी से मिलती जुलती है, लेकिन थोड़ा सा उसमें कुछ आपको नया पता चलेगा। सबसे पहले आज के दिन की सिचुएशन को अगर हम देखें तो ओवरऑल सिक्स्थ ऑफ जनवरी 2021 को 2.30 की ओपन प्राइस के बाद, जो कि 10 पैसे ऊपर ओपन होता है अपने प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में, और 2.20 का हाई, सॉरी 2.20 का लो और 2.30 का हाई बनाता है, राइट। आज के दिन का अपर सर्किट 2.30 और लोअर सर्किट 2.10 का लगा था। 2.20 के ऊपर क्लोजिंग देता है, 2.30 के ऊपर नहीं जा पाता क्लोजिंग के टाइम पे। टोटल एनएसई के ऊपर वॉल्यूम ट्रेड होता है 22.4 मिलियन, यानी two crore twenty four lakh seventeen thousand five hundred ninety seven. BSE के ऊपर आप टोटल वॉल्यूम चेक करेंगे तो one crore sixty one lakh seventy four thousand fifty five. यहाँ का स्टेटस ये है कि 2.29 के ऊपर ओपन हुआ और वहाँ से 2.19 का लो बनाता है और 2.31 का हाई, 2.10 का लोअर सर्किट और 2.30 का अपर सर्किट लगा था। 2.22 के ऊपर यहाँ क्लोजिंग देता है, जो कि zero, zero point four five percent ऊपर क्लोज होता है अपने प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस 2.21 के रिस्पेक्ट में। आप मार्केट कैप चेक करें तो 613.95 करोड़ है। डिलीवरी अगर देखें तो 59.81% शो हो रही है। अगर हम बात करें सीधे सीधे टेक्निकल रेटिंग की तो यहाँ पे बुलिश, वेरी बुलिश है। और अभी भी ये आपको बताना चाहूँगा, टेक्निकली देखा जाए तो इसका जो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स है 62 के आसपास बना हुआ है। अभी भी ये ओवरबॉट जोन में नहीं है। तो मान के चलिए अभी ले आने वाले इस हफ्ते के अंदर आने वाले दो सेशन और हैं, उसके अंदर इसके अंदर अपर सर्किट लगने के चांसेस पूरे हैं। 2.20 से नीचे गिरने के चांसेस कम दिख रहे हैं, क्योंकि आपको मैंने बताया था ग्रिप काफ़ी मजबूत दिखाई दे रही है। तो ये धीरे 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 चीटी चाल चल रहा है, चलने दो, लेकिन अच्छी बात है कि ये गिरना नहीं चाहिए। ओके, अब देखो न्यूज़ क्या है। न्यूज़ कुछ ऐसी है, यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा थोड़ा सा।
ध्यान से सुनिएगा। न्यूज़ ये है कि दिल्लीहाईकोर्ट ने वेनेसडे यानी सिक्स ऑफ जनवरी 2021 को, यानी आज के दिन, basically State Bank of India, जो कि आपको मैंने बताया था कि last time Union Bank of India और इंडियन ओवरसीज बैंक को स्टेटस क्यूओ मेंटेन करने के लिए Order दिया था, लेकिन इस बार SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया दोनों को कहा है कि आप अपने स्टेटस क्यूओ को मेंटेन करके रखिए, यानी सिचुएशन जैसी है वैसी रहने दो, आप उसके अंदर किसी भी तरीके की छेड़खानी नहीं कर सकते हैं till the next date of hearing, जिसकी लिस्टिंग करी गई है दिल्लीहाईकोर्ट में थर्टीन्थ ऑफ जनवरी 2021। तो यहाँ पे रिलायंस कम्युनिकेशन, रिलायंस इंफ्राटेल लिमिटेड और रिलायंस टेलीकॉम लिमिटेड, ये तीन बेसिकली जो कंपनीज हैं, इन तीनों कंपनीज के अकाउंट को फ्रॉड डिक्लेयर कर दिया था इन तीन बैंक्स ने, इन तीनों बैंक्स ने, राइट, जिनका अभी मैंने नाम लिया। तो इसी को लेकर के दिल्लीहाईकोर्ट चाहता है कि अभी आप स्टेटस क्यूओ को मेंटेन करके रखिए। SBI को इस सख्त Order दिया है दिल्लीहाईकोर्ट ने आज। ओके, अच्छा, तो इसके अंदर, इसके अंदर बेसिकली हुआ क्या था कि, अ, जो, अ, तीन कंपनीज हैं, रिलायंस कम्युनिकेशन, रिलायंस टेलीकॉम लिमिटेड और रिलायंस इंफ्राटेल लिमिटेड, इन तीन कंपनीज की तरफ से एक प्ली, एक पिटीशन फाइल किया गया था। उस पिटीशन में जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो 2016 का सर्कुलर है, राइट, उस सर्कुलर को चैलेंज करते हुए एक पिटीशन फाइल किया गया था दिल्लीहाईकोर्ट में, जिसको सुनते हुए आज सिक्स्थ ऑफ जनवरी 2021 को जस्टिस प्रतीक जलान, जस्टिस प्रतीक जलान इन्होंने एक Order पास किया कि जिस तरीके की सिचुएशन है उसको वैसे ही बनी रह, बने रहने दिया जाए, राइट। तो यहाँ पे जस्टिस, जस, जस्टिस प्रतीक जलान ने SBI को एक स्पेशल अलाउंस भी दिया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को भी दिया है कि वो अगर चाहते हैं तो इन्वेस्टिगेशन का काम शुरू कर सकते हैं और किसी भी तरीके से ऐसा इन्वेस्टिगेशन या इस तरीके की बात नहीं होनी चाहिए जो अकाउंट्स को फ्रॉडुलेंट डिक्लेयर करने से मिलती जुलती हो या उससे किसी भी तरीके से कनेक्टेड हो। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं कि नहीं? मैं फिर से आपको समझा रहा हूँ। बेसिकली यहाँ पे जस्टिस, जस्टिस, अ, जस्टिस प्रतीक जलान ने एक Order पास किया। उस Order में स्पेशली SBI और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एक अलाउंस दी, एक, एक फ्रीडम दिया, एक लाइबिलिटी दी कि आप किसी भी तरीके का इन्वेस्टिगेशन चालू करना चाहें तो आप कर सकते हैं, उसके लिए आपको रोक टोक नहीं है। लेकिन जो इन्वेस्टिगेशन आप करेंगे वो अभी के स्टेटस क्यूओ को जो मेंटेन करने का Order है उसको फॉलो करना है, यानी उसको किसी भी तरीके से आपका इन्वेस्टिगेशन उससे लिंक्ड नहीं होना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे बेसिकली कोर्ट ने SBI को एक फ्री, you know, एक, एक, एक फ्री, अ, कर दिया है, लाइबिलिटी पर रखा है कि आप किसी भी तरीके के शो कॉज नोटिस को जारी कर सकते हैं rcom और उसकी यूनिट्स के लिए, किसी भी तरीके की आपको रोक टोक नहीं है। जो कंडीशंस हैं और टर्म्स हैं उनको आपको फॉलो करते हुए करना है। अब ये जो 2016 का सर्कुलर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, इस सर्कुलर का कंसेप्ट क्या है? इस सर्कुलर का कंसेप्ट ये है कि बैंक्स किसी भी ऐसी कंपनी जो फ्रॉडुलेंट है उसके अकाउंट को सीधे-सीधे फ्रॉड डिक्लेयर कर देना होता है, राइट। ये बैंक्स के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से परमिशन दी गई है। तो इसको लेकर के रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड की तरफ से एक एडवोकेट थे, सीनियर एडवोकेट, जिनका नाम था जे जे भट्ट। इन्होंने एक बहुत ही बड़ी कमेंट्री करी है आज। इन्होंने कहा कि जो रिलायंस, इन्होंने कहा कि जो सर्कुलर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का फ्रॉडुलेंट, फ्रॉडुलेंट डिक्लेयर करने का, ये एक, ये एक तरीके से देखा जाए तो एक, एक नेचुरल जस्टिस को या प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस को वायोलेट्स करता है। यानी इसके अंदर कहीं ना कहीं, अ, अमेंडमेंट की ज़रूरत है, ये पूरी तरीके से वैलिड नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये किसी भी तरीके की अपॉर्चुनिटी नहीं ऑफर करता है उस पार्टी को जिस पार्टी से जुड़ी हुई बात होती है, ताकि एटलीस्ट उसको नोटिस भेजा जाना चाहिए। यहाँ पे इस चीज़ को समझाने के लिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल समझा रहा हूँ। देखो, जैसे मान लो आपने, अ, किसी बैंक से लोन लिया, ठीक है, या आपने कोई you know ऐसा काम किया जिससे आपका अकाउंट जो है जेन्युइन नहीं है, फ्रॉड निकलता है, तो आपसे डायरेक्टली अगर हम बोल दें कि ये चोर है, हम्म, तो ये चीज़ सही नहीं है। एटलीस्ट आपको एक नोटिस जारी करना चाहिए, उस नोटिस के जरिए आपको पहले इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए कि हाँ एक्चुअली में सिचुएशन है क्या। उस पार्टी से डायरेक्टली आपको नोटिस या किसी तरीके की कम्युनिकेशन करनी चाहिए। उसके बाद अगर वहाँ से सिचुएशन सही नहीं निकलती तब आप उसको फ्रॉड डिक्लेयर कर सकते हैं, आप डायरेक्टली नहीं कर सकते। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो सर्कुलर है वो डायरेक्टली इम्पोज, डायरेक्टली उसको you know, fraudulent, declare करने के लिए परमिशन देता है। तो जिसको लेकर के यहाँ पे फ्रीडम नहीं है, यानी एक तरीके से देखा जाए तो प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस को ये वायोलेट करता है। और इसको लेकर के तेलंगाना हाई कोर्ट ने भी एक, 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 एक स्टडी किया था। तेलंगाना हाई कोर्ट ने भी इसको you know जस्टिफाइड नहीं बताया था। उन्होंने भी कहा था कि ये इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट की ज़रूरत है और इस तरीके के से बहुत सारे क्वेश्चंस करे गए हैं RBI के इस सर्कुलर 2016 के सर्कुलर के ऊपर, जिसको दिल्ली हाई कोर्ट ने प्रोटेक्ट किया है या जिस, जिसको लेकर के जो क्लाइंट्स होते हैं, जो टारगेटेड क्लाइंट्स होते हैं, पार्टीज होती हैं, जैसे इस बार तीन कंपनीज हैं rcom और उसकी दो यूनिट्स, ठीक है, तो इनको दिल्ली हाई कोर्ट ने प्रोटेक्ट किया है इसके खिलाफ। ये जे जे भट्ट की तरफ से आर्गुमेंट किया गया, जो कि बिल्कुल सही बात भी है। तो ये एक अपडेट थी। आई होप मैंने आपको हर चीज़ जो है मेंशन जो थी इसके अंदर वो मैंने आपको पूरी तरीके से समझा दिया और आपने समझ भी लिया होगा। तो इसको, इसको, इसको लेकर के जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इन इन कंपनीज से रिलेटेड किसी भी तरीके का पिटीशन फाइल करना है या कुछ नोटिस जारी करना है, एलेवेंथ ऑफ जनवरी से पहले पहले तक कर सकते हैं, क्योंकि थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को लिस्टिंग है rcom और उसकी यूनिट से जुड़े हुए मामलों की सुनवाई करने के लिए दिल्ली हाई कोर्ट में। उसके बाद जो कुछ सिचुएशन इमर्ज होगी उसको आपको डेफिनेटली मैं बताऊंगा। आपको बस कनेक्टेड रहना होगा। अगर आप या आपका कोई दोस्त जो नया है डीमेट और trading account ओपन कराना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा, उसको क्लिक करके आप अपस्टॉक के अंदर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। So this is all, take care of yourself, thank you very much for watching this video.